Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Christopher Marlowe के play Edward II, जिसका दूसरा नाम the troublesome reign and lamentable death of Edward the second king of England with the tragical fall of proud Mortimer है। अगर बात करें Christopher Marlowe के बारे में तो इन्हें किट मार्लो के नाम से भी जाना जाता है। ये एलिजाबेथन एज के इंग्लिश प्लेराइट, पोएट और ट्रांसलेटर थे और इन्हें ड्रामेटिक ब्लैंक वर्स की एस्टेब्लिशमेंट के लिए जाना जाता है। प्रेजेंट प्ले रेनेसा या अर्ली मॉडर्न पीरियड प्ले है, जिसमें किंग Edward II और पियर्स गैवेस्टन के रिलेशनशिप और रॉजर मॉर्टिमर के ऑर्डर पर एडवर्ड के मर्डर पर फोकस किया गया है। अगर प्ले के मेन कैरेक्टर्स के बारे में बात करें तो Edward II जो कि इंग्लैंड का राजा है, क्वीन इजाबेला जो उनकी वाइफ, गैवेस्टन जो कि उनका दोस्त है, केंट Edward II के हाफ ब्रदर और प्रिंस एडवर्ड जो कि इजाबेला और Edward II के बेटे हैं। इसके अलावा भी प्ले में कई कैरेक्टर्स हैं जिनसे हम प्ले में परिचित होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्ले की शुरुआत होती है Edward II के शासन से, जो अपने पिता एडवर्ड फर्स्ट की हाल में हुई मृत्यु से बेहद खुश हैं। तो क्यों खुश हैं? क्योंकि इसके पिता ने बहुत पहले इसके फेवरेट पियर्स गैवेस्टन को देश से निकाल दिया था और अब उनकी मृत्यु पर वो वापस इंग्लैंड आ सकता है और गैवेस्टन भी अपनी लौटने की बात से बेहद खुश है। अब गैवेस्टन देश लौट आता है और एडवर्ड अपने चहेते को पद, पैसा, गिफ्ट सब कुछ देते हैं, उसे प्रोटेक्शन के लिए गार्ड्स भी देते हैं। पर गैवेस्टन के आते ही एडवर्ड ने राजपाट पर ध्यान देना छोड़ दिया। मिलिट्री पर पैसे खर्च करने के बजाय गैवेस्टन पर करने लगा, जिससे राज्य के nobles bishop of Canterbury, younger Mortimer, elder Mortimer, Earl of Warwick, Earl of Lancaster, ये सब काफी नाराज हो गए और गैवेस्टन को देश से निकालने के लिए हर हथकंडा अपनाया। और एट लास्ट इन्होंने एडवर्ड पर इतना प्रेशर बनाया कि वो गैवेस्टन को देश से निकालने की बात पर राजी हो गया। गैवेस्टन के जाते ही एडवर्ड, जिसकी अपनी पत्नी इजाबेला से संबंध पहले ही कुछ खास अच्छे नहीं थे, अब उसके साथ और बुरी तरह से पेश आने लगा और किंग का फेवर पाने के लिए इजाबेला ने गैवेस्टन को वापस बुलवाने की सोची।
हालांकि शुरू में नॉवेल्स इसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे, लेकिन मॉर्टिमर जो कि बाद में इजाबेला का लवर बन जाता है, उसके समझाने पर सब राजी हो गए। और इन लोगों ने ये प्लान भी बनाया कि अगर कुछ भी गलत होता है तो यहाँ गैवेस्टन को एग्जीक्यूट करना काफ़ी आसान होगा। इधर एडवर्ड गैवेस्टन के रिटर्न की बात से बहुत खुश था और दूसरी तरफ यंगर मॉर्टिमर के पिता एल्डर मॉर्टिमर को स्कॉट्स ने बंदी बना लिया था, जिन्हें एडवर्ड ने ही वहां भेजा था। पर एडवर्ड कुछ करने से मना कर देता है और इधर गैवेस्टन की शादी अपनी भतीजी से कराने की सोचता है ताकि गैवेस्टन हमेशा के लिए यहीं रह जाए। इन सब चीजों से और राजा के इस बिहेवियर से नाराज होकर नोबल्स उस पर हमला करते हैं और गैवेस्टन को पकड़ लिया जाता है और नोबल्स उसे एग्जीक्यूट करने का, मारने का डिसीजन लेते हैं। लेकिन एडवर्ड रिक्वेस्ट करता है कि एक आखिरी बार उसे गैवेस्टन को देखने दिया जाए। एरेंडल और पेम्ब्रॉक एडवर्ड की इस रिक्वेस्ट को मान लेते हैं, लेकिन वॉरविक गैवेस्टन को एडवर्ड के पास ले जाते समय ही मार देता है और इसके बदले एडवर्ड दो नोबल्स जिन्होंने गैवेस्टन को मारा, वॉरविक और लैंकास्टर को मार देता है और सारे नोबल्स को अरेस्ट कर लेता है, जबकि एडवर्ड का half brother Earl of Kent और यंगर मॉर्टिमर फ्रांस भाग जाते हैं और इजाबेला भी अपने भाई के यहाँ फ्रांस आ गई कि किसी के साथ एलाई कर सके और यंगर मॉर्टिमर को छुड़ा सके, लेकिन फ्रांस ने उसकी मदद करने से मना कर दी। लेकिन सर जॉन हैनॉल्ट ने क्वीन इजाबेला की मदद करने का प्रॉमिस किया और अब सबके बीच एक बहुत बड़ी लड़ाई हुई जिसमें एडवर्ड हार कर नेथ एबे में आश्रय लेता है, लेकिन एक मूअर उसे पहचान लेता है और एडवर्ड को जेल में डाल दिया जाता है और उसके चमचों जिनमें से एक स्पेंसर था उसे वहीं मार दिया जाता है। और तब प्रिंस एडवर्ड को राजा बनाया जाता है और केंट को प्रोटेक्टर। पर एडवर्ड के साथ बहुत जुल्म किए जाते हैं और गर्ने और मैट्रिविस नाम के दो गुंडे उसे टॉर्चर करने और मारने के लिए मारने के लिए मॉर्टिमर और क्वीन के द्वारा भेजे जाते हैं। थोड़े समय में केंट, जो कि एडवर्ड का भाई था, उसे एहसास होता है कि उसे अपने भाई के साथ लॉयल रहना चाहिए और उसे जेल से निकलवाना चाहिए।
ये बात पता लगते ही मॉर्टिमर उसे यानी केंट को मारने का ऑर्डर देता है, जबकि एडवर्ड थर्ड उसे बचाने की कोशिश करते हैं और केंट को जेल भेज दिया जाता है और मॉर्टिमर प्रोटेक्टर का रोल ले लेता है। अब मॉर्टिमर को लगता है कि एडवर्ड का निपटारा जल्द से जल्द कर देना चाहिए और इसके लिए वो लाइटबॉर्न को कारागार में एडवर्ड को मारने के लिए भेजता है। लाइटबॉर्न एडवर्ड को एक गरम पोकर, जिसका यूज जलते कोयले को एडजस्ट करने के लिए होता है, उससे मार देता है और दो गुंडों में से एक गर्ने तब लाइटबॉर्न को मारकर वहां से भाग जाता है। मॉर्टिमर और क्वीन को मैट्रेविस से खबर मिलती है कि एडवर्ड सेकेंड मारा गया, लेकिन ये खुशी ज्यादा देर की नहीं थी क्योंकि एडवर्ड थर्ड को इनके सारे प्लान के बारे में पता चल चुका था। तो कैसे? वो इसलिए क्योंकि गर्ने, जो दो गुंडों में से एक था जो लाइटबॉर्न को मारकर वहां से भाग गया था, उसने मॉर्टिमर को धोखा दिया और ये सारी बात जाकर एडवर्ड थर्ड को बता दी। और अब एडवर्ड थर्ड ये आदेश देते हैं कि मॉर्टिमर का सर धड़ से अलग कर उसके पिता एडवर्ड सेकेंड के हेयर्स यानी शव वाहन पर टॉप पर रखा जाए और उसकी मां को टावर पर, जहां शायद कैद खाना है, वहां सुनवाई के लिए भेज दिया जाता है। और प्ले के एंड में एडवर्ड थर्ड को अपने पिता की हेयर्स पर, यानी जो व्हीकल कॉफिन को चर्च तक ले जाती है, रोते हुए दिखाया जाता है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.